तो दोस्तों IPL 2025 में ऐसे बहुत सारे खिलाड़ी थे जिनका फॉर्म बेस्ट रहा, लेकिन दोस्तों IPL 2025 के ऑप्शन में हमें वो देखने को मिल सकता है और कौन से ऐसे वो खिलाड़ी हैं वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। टॉप फाइव ऐसे खिलाड़ी बताऊंगा दोस्तों जो IPL 2025 में हमें ऑप्शन में दिख सकते हैं। IPL 2024 में उनका फॉर्म बेस्ट रहा था, फिर भी टीम उनको रिलीज कर सकती है। तो ऐसे में दोस्तों नंबर फाइव पे जो खिलाड़ी आते हैं वो होने वाले हैं कैमरॉन ग्रीन। देखिए दोस्तों कैमरॉन ग्रीन जो है एक बेस्ट खिलाड़ी है और दोस्तों मेरे हिसाब से बॉलिंग बैटिंग दोनों बेस्ट करते हैं।
और
आरसीबी के लिए इन्होंने बेस्ट फॉर्म दिखाया बॉलिंग से बैटिंग से। तो ऐसे में दोस्तों ये जो है रिलीज इसीलिए हो गए क्योंकि दोस्तों आरसीबी जो है बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको रिटेन कर सकती है और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा ओवरसीज़ खिलाड़ी जो है रिटेन नहीं होंगे। तो ऐसे में दोस्तों Will Jacks जो है वो रिटेन हो सकते हैं। इस पर मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा आगे आने वाले समय में।
आगे
दोस्तों यहाँ जो है मेरे हिसाब से दोस्तों कैमरॉन ग्रीन रिलीज और दोस्तों इनका फॉर्म बेस्ट रहा था, हम सबको पता ही है।
होंगे। जैसे
जैसे दोस्तों सीजन एंड हो रहा था वैसे वैसे दोस्तों इनका फॉर्म वापस आ गया था और दोस्तों इन्होंने बेस्ट फॉर्म दिखाया था। आरसीबी एलिमिनेटर तक पहुंची थी और इसका रीज़न ये था दोस्तों कि इनके सभी खिलाड़ी खेले थे और जिसमें कैमरॉन ग्रीन का नेम शामिल था। तो दोस्तों ऐसे में जो है मुझे ऐसा लगता है कि इनका बेस्ट फॉर्म रहने के बावजूद इनको रिलीज़ किया जा सकता है। ऑप्शन में तो हमें ये दिखेंगे, आरटीएम इन पे यूज़ होगा नहीं होगा ये देखने वाली बात रहेगी और आरटीएम कितने यूज़ होंगे ये भी देखने वाली बात रहेगी। अगर दो होते हैं तो ये ज़रूर इस टीम में रहेंगे, लेकिन अगर एक आरटीएम यूज़ होता है तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये टीम से रिलीज़ हो जाएंगे। नेक्स्ट खिलाड़ी की हम बात करते हैं जो होने वाले हैं मेरे हिसाब से दोस्तों जॉनी बेयरस्टो। और दोस्तों जॉनी बेयरस्टो एक ऐसे खिलाड़ी है जो दोस्तों पंजाब किंग्स के लिए बेस्ट फॉर्म दिखा सकते हैं, लेकिन दोस्तों पंजाब किंग्स एक ऐसी टीम है जो कि हम सबको पता ही है कैसी टीम है जो दोस्तों बड़े-बड़े खिलाड़ियों को रिलीज करती है, चाहे आप बेस्ट फॉर्म दिखाए या न दिखाए। और दोस्तों इस टीम की एक खास बात यह है कि ये बड़े-बड़े खिलाड़ियों को हर साल ही रिलीज़ करती है। तो इस साल दोस्तों जॉनी बेयरस्टो जैसा खिलाड़ी रिलीज़ होगा इसमें मुझे कोई शक नहीं है। और दोस्तों पंजाब किंग्स जो है नई-नई टीम बनाती है तो दोस्तों इनको रिलीज़ ज़रूर करेगी। इनका फॉर्म जो है 2024 के IPL में बेस्ट रहा। जैसे दोस्तों एक साल इन्होंने सनराइजर्स हैदराबाद के लिए फॉर्म दिखाया था, एक शतक लगा था, ऐसा ही दोस्तों इस साल इनका फॉर्म रहा था। लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से रिलीज होंगे और क्यों रिलीज होंगे और इसका रीजन तो मैंने आपको बता ही दिया। दोस्तों ये इस लिस्ट में रहेंगे।
नेक्स्ट
नेक्स्ट जो खिलाड़ी है वो है मुंबई इंडियंस के गेराल्ड कोएट्जी। देखिए दोस्तों ये खिलाड़ी भी बेस्ट है, लेकिन दोस्तों मुंबई इंडियंस के पास भी बहुत ऐसे खिलाड़ी है जो वो रिटेन कर सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों इनका फॉर्म बेस्ट के बावजूद इनको रिलीज किया जा सकता है।
होने के
और दोस्तों इनकी बॉलिंग बेस्ट रही थी मुंबई इंडियंस के लिए IPL 2024 में, जैसा मैंने इनका फॉर्म देखा पहले ही सीजन में इन्होंने बेस्ट फॉर्म दिखा दिया। तो दोस्तों ऐसे में जो है मुझे ऐसा लगता है कि इनको रिलीज़ किया जा सकता है क्योंकि दोस्तों बहुत सारे खिलाड़ी है, जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया दोस्तों रिटर्न हो सकते हैं, तो इनका चांस थोड़ा कम बनता है। और दोस्तों ओवरसीज खिलाड़ी है और एक दो ओवरसीज खिलाड़ी अगर रिटेंशन में होते हैं मुंबई इंडियंस के तो इनका चांस थोड़ा कम हो जाएगा। ये इस लिस्ट में जरूर रहेंगे। नेक्स्ट जो खिलाड़ी है दोस्तों वो होने वाले हैं रविचंद्रन। देखिए दोस्तों इंडियन खिलाड़ी है और हर साल इनका फॉर्म बेस्ट रहता है, हम सबको पता ही है।
अश्विन।
और दोस्तों ये इस लिस्ट में रहेंगे इसीलिए क्योंकि इनका फॉर्म इस साल भी बेस्ट था। मतलब इतना ज़्यादा भी हाई नहीं था या इतना ज़्यादा लो नहीं था, अच्छा फॉर्म इनका रहा था।
थोड़ा
तो ऐसे में दोस्तों इनको रिलीज क्यों किया जाएगा, रीजन है राजस्थान रॉयल्स के पास बहुत ऐसे खिलाड़ी है जो वो रिटेन कर सकते हैं और ऐसे में दोस्तों इनका चांस थोड़ा कम बनता है क्योंकि दोस्तों युजवेंद्र चहल जैसा स्पिनर इनके पास मौजूद है जो ये रिटेन कर सकते हैं।
सेम
तो मुझे ऐसा लगता है कि रविचंद्रन अश्विन के चांसेस थोड़े से कम है। और दोस्तों अगर रविचंद्रन अश्विन रिटर्न हो जाते हैं तो दोस्तों युजवेंद्र चहल के चांसेस कम हो जाएंगे। तो मुझे नहीं लगता कि युजवेंद्र चहल को रिलीज किया जाएगा, रविचंद्रन अश्विन को रिटेन नहीं किया जाएगा, उनको रिलीज किया जाएगा और इसके ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस मुझे लग रहे हैं। इनका फॉर्म बेस्ट था लेकिन दोस्तों इनको रिलीज किया जा सकता है। नेक्स्ट और नंबर वन खिलाड़ी की बात करते हैं जो है के के आर के फिल सॉल्ट। देखिए दोस्तों इस खिलाड़ी फॉर्म दिखाया था, इसमें कोई शक नहीं है।
बेस्ट ने
के के आर जिस तरीके का फॉर्म इस साल दिखा रही थी 2024 में, ऐसा फॉर्म किसी सीजन उनका देखने को नहीं मिला और जिसमें सबसे बड़ा हाथ जो है इन्हीं का था। फिल सॉल्ट ने दोस्तों ज्यादा से ज्यादा मैच के दिए है के के आर टीम को इस सीजन में।
जीता
और दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि इनको रिलीज किया जा सकता है। इसका रीजन ये है कि के के आर के साथ भी कंडीशन ज़्यादा खिलाड़ी वो रिटेन करेंगे जो दोस्तों बेस्ट है और दोस्तों इंडियन खिलाड़ी इसमें ज़्यादा होंगे।
सेम ज़्यादा
तो दोस्तों ऐसे में जो है इनका जो है नाम नहीं आ सकता है, दो रिटर्न होंगे मेरे हिसाब से ओवरसीज खिलाड़ी और ऐसे में इनका नाम जो है थोड़ा सा मुश्किल है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये रिटर्न नहीं होंगे, रिलीज होंगे। बेस्ट फॉर्म तो इनका रहा था 2024 में, बहुत सारे रन्स भी बनाए थे, 10 मैचेस खेले थे लेकिन इनमें इन्होंने बेस्ट रन्स बनाए थे। तो दोस्तों ऐसे में जो है इनका फॉर्म बेस्ट रहने के बावजूद इनको रिलीज किया जा सकता है।
तो दोस्तों
इस वीडियो में मैंने टॉप फाइव ऐसे खिलाड़ी बता दिया जिनका फॉर्म बेस्ट रहा था 2024 में, लेकिन ये रिलीज होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में थोड़ा कम डाल रहा हूँ लेकिन दोस्तों देखिए क्योंकि कंटेंट की भी कमी, थोड़ा सा काम भी चल रहा है।
और
तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.